माय डियर स्टूडेंट, स्वागत है आपका Notebook IAS संस्थान में। डेली न्यूज़ इवेंट में आपका स्वागत है। मैं आपको करंट की कुछ ऐसी घटनाएँ लेकर आता हूँ जो वर्तमान में घटित हुई हैं या जो करंट में हैं, और उसका मैं एक छोट एक ही टॉपिक पे डिटेल वीडियो लाता हूँ जिससे आपको उसके बारे में संपूर्ण जानकारी हो जाए। वैसे तो हमारी करंट की वीडियो डेली पड़ती है, आप लोग वहाँ से फॉलो कर सकते हैं, लेकिन मैं एक टॉपिक पे संपूर्ण वीडियो लाता हूँ जिससे आपको उसके बारे में होलिस्टिक वे में जानकारी मिल सके। तो आज का जो हमारा टॉपिक है, आज का जो टॉपिक है वह हमारा है g20 शिखर सम्मेलन। आज का हम लोग जो टॉपिक है हमारा आज का क्या है, वो है g20 शिखर सम्मेलन। g20 शिखर सम्मेलन, g20 शिखर सम्मेलन। अब हम लोग देखेंगे g20 जी को शिखर सम्मेलन है वो चर्चा में क्यों रहा है, क्यों चर्चा में है, ठीक है, पहले हम लोग इसके बारे में जानेंगे। इस बार का जो g20 सम्मेलन है वो नई दिल्ली में हुआ है। नई दिल्ली मतलब कि भारत में 19 और 20 सितंबर के बीच हुआ है। तो ये इम्पॉर्टेंट है करंट के लिए, आप लोग नोट कर लीजिएगा कि कहाँ हुआ, कब हुआ, ये डेट इम्पॉर्टेंट है। तो नई दिल्ली में 19-20 सितंबर के बीच में हुआ था। और ये कौन कैसवा मतलब था, ये अठारहवां g20 शिखर सम्मेलन था, अठारहवां g20 सम्मेलन था। और ये ऐसा पहली बार था जब भारत ने g20 शिखर सम्मेलन की क्या है, मेजबानी की है। ये पहली बार ऐसा हुआ, पहला शिखर सम्मेलन था जब भारत ने इसकी मेज-, मेजबानी की थी। तो हम लोग देखेंगे कि g20 शिखर सम्मेलन जो था इसका मुख्य विषय या थीम क्या था, मुख्य विषय यानी कि थीम क्या था। तो भारत के द्वारा इसका थीम जो रखा गया था वसुधैव कुटुंबकम, वसुधैव कुटुंबकम मतलब कि विश्व एक परिवार है, जिसका अर्थ होता है वसुधैव कुटुंबकम का अर्थ होता है विश्व एक क्या परिवार है, मतलब पूरा विश्व जो है हमारा एक परिवार है। इसमें हम लोग देखेंगे g20 सम्मेलन घोषणा में जो है किस किस टॉपिक पे बात हुई है, किस किस टॉपिक पे बात हुई है। रूस यूक्रेन तनाव, रूस यूक्रेन के बीच में जो युद्ध चल रहा था, जो तनाव है, उसके बीच जो समस्या थी उसको लेकर बात हुआ है। धारणी विकास, धारणी विकास यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट के बारे में बातचीत हुआ है। खाद्य सुरक्षा, विश्व में इस समय खाद्य सुरक्षा है, खाद्य संकट की भी समस्या है, इसके बारे में बात हुआ है। वैश्विक जैव ईंधन गठबंधन के बारे में हुआ, बात हुई है, जैव ईंधन के बारे में बातचीत हुई है। साथ ही साथ विविध, विविध जो वैश्विक मुद्दे रहे हैं उस पे भी सर्व-, सर्वसम्मति से बातचीत हुआ है इस g20 शिखर सम्मेलन में।
आगे हम देखेंगे जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का निष्कर्ष क्या निकला, क्या क्या रहा, क्या क्या निष्कर्ष हुआ निकला, इसमें क्या क्या हुआ। अठारहवें जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का निष्कर्ष क्या निकला, क्या मिला विश्व को, क्या मिला या भारत को क्या मिला। सब अभी तक जी ट्वेंटी में लगभग ट्वेंटी देश या ट्वेंटी समूह थे, देश और कुछ समूह भी थे, ये कितने थे, बीस थे। अब जो है वो कितना हो गया है, ट्वेंटी वन हो गया है, ट्वेंटी वन है, क्योंकि अफ्रीकी संघ को इसमें शामिल कर लिया गया है। अफ्रीकी संघ को शामिल करने से जी ट्वेंटी अब जी ट्वेंटी वन हो गया है। ठीक है, पहले अफ्रीकी जो संघ था वो क्या था, अस्थायी सदस्य था, अब इसको स्थायी सदस्य बना लिया गया है। हम लोग दे, <coughs> देखेंगे जी ट्वेंटी सम्मेलन में वैश्विक जैव ईंधन गठबंधन के बारे में बात हुआ है, ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस के बारे में बातचीत हुआ है। हम देखेंगे भारत के नेतृत्व में यह जैव ईंधन के बारे में बातचीत हुई है, जेट जैव ईंधन के बारे में बातचीत हुई है, जैव ईंधन अपनाने की बातचीत हुई है। साथ ही साथ भारत ने कहा है कि जैव ईंधन को अपनाने से क्या होगा कि जो पूरे विश्व में ईंधन की जो कमी है उसकी पूर्ति होगी, साथ ही साथ जो पर्यावरण असंतुलन हो रहा है, जलवायु परिवर्तन जैसी समस्या हो रही है, उससे क्या होगा, जलवायु परिवर्तन की समस्या जो है वो कुछ समय तक रुक जाएगी या स्थिर हो जाएगी। तो इसके लिए सबसे जो बड़ा जिम्मेदार कारक है सी ओ टू गैस जो है वो किससे होता है, वो होता है आपका पेट्रोल वगैरह यूज करने से। मतलब जो ईंधन है, वर्तमान जो ईंधन है उसको यूज करने से ये समस्या बढ़ रही है। तो जैव ईंधन यूज करने से क्या होगा, सी ओ को <coughs> सी ओ टू का उत्सर्जन नहीं होगा, इससे क्या होगा, जलवायु परिवर्तन की जो समस्या है बढ़ रही है वो कहीं ना कहीं किस कुछ न कुछ हद तक वो है कम हो जाएगी। अब हम देखेंगे भारत ने किस किस पे बात की है। भारत ने बात किया है पीएम, पीएम जीवन योजना पे बात की है, गोबर धन योजना पे बात की है। ये क्या है, ये जैव ईंधन है, दोनों जैव ईंधन है, इस पे बात की है। अब हम लोग जानेंगे जी ट्वेंटी जो है, ग्रुप ऑफ ट्वेंटी यह क्या है, जी ट्वेंटी क्या है, ग्रुप ऑफ ट्वेंटी क्या है, ये क्या है, यह अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक सहयोग का मंच है। जी ट्वेंटी जो है अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक सहयोग का मंच है। यह क्या करता है, प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय जो आर्थिक मुद्दों हैं, आर्थिक जो मुद्दा है, ठीक है, उस पर बात करता है। जी ट्वेंटी जो है क्या, मुख्य रूप से आर्थिक मुद्दा पे बात करता है और वैश्विक संरचना और अधिशासन जो है उसको कैसे मजबूत किया जा सकता है उस पर बात करता है। इसमें वह क्या है, मुख्य रूप से भूमिका निभाता है।
अब हम लोग देखेंगे जी ट्वेंटी की स्थापना कब हुई थी। जी ट्वेंटी की स्थापना कब हुई थी? तो जी ट्वेंटी की जो स्थापना है, जी ट्वेंटी की जो स्थापना 1999 में एशियाई वित्तीय संकट के बाद हुई थी। जी ट्वेंटी की स्थापना उन्नीस सौ निन्यानवे एशियाई वित्तीय संकट के बाद हुई थी। इसमें वित्त मंत्रियों और केंद्रीय बैंक के गवर्नरों के लिए वैश्विक आर्थिक और वित्तीय मुद्दों पर चर्चा करने के लिए एक मंच मिला, एक साझा मंच मिला जिसपे वो वित्तीय संकट जैसी समस्याओं पर बातचीत कर सके। हम लोग देखेंगे जी ट्वेंटी के सदस्य कितने हैं। तो जी ट्वेंटी के सदस्य हैं कितने, इस समय बीस हैं, अफ्रीका को मिला के टोटल कितने हो गए, ट्वेंटी वन होंगे। तो देख लेंगे इसमें कौन कौन सा देश है। अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया, ब्राजील, कनाडा, चीन, France, Germany, Bharat, Indonesia, Italy, Japan, Korea गणराज्य, मैक्सिको, रूस, सऊदी अरब, दक्षिण अफ्रीका, तुर्की। तुर्की का ही नाम अब बदल के क्या कर लिया गया, तुर्की कर दिया गया। यूके यानी कि यूनाइटेड किंगडम यानी ब्रिटेन और अमेरिका। इसमें एक क्षेत्रीय निकाय है, कौन है, यूरोपीय संघ। ये हम लोग सभी देशों के नाम याद रखेंगे। आर आर और अन्य जो एग्जाम पेट वगैरह का एग्जाम होने वाला है उसमें ये पूछा जा सकता है। ये हम लोग देखेंगे जी ट्वेंटी के जो सदस्य देश हैं उनका विश्व में जीडीपी में, विश्व की जीडीपी में कितना योगदान है। तो विश्व के जीडीपी में इनका जो सकल घरेलू उत्पाद का जो योगदान है, जीडीपी का योगदान है, वो कितना है, 85% है। और वैश्विक व्यापार में 75% से अधिक का योगदान है। यानी कि और साथ ही साथ हम लोग देखेंगे दुनिया की जो आबादी है जी ट्वेंटी में, जी ट्वेंटी के जो देश है दुनिया की आबादी का लगभग दो तिहाई देश प्रतिनिधित्व करते हैं। यानी मतलब दो, दुनिया का दो तिहाई जनसंख्या जो है प्रतिनिधित्व जी ट्वेंटी समूह द्वारा की जाती है। ये हम लोग देखेंगे जी ट्वेंटी की कार्यशैली कैसी है। इस बार का जो जी ट्वेंटी सम्मेलन 2023 का हुआ है वो भारत के न्यू दिल्ली में हुआ है। 2022 में जो हुआ था वो इंडोनेशिया में हुआ था, वो याद कर लीजिएगा, पीछे का भी पूछ लेता है क्वेश्चन उठा के। 2024 का कहाँ होगा, वो ब्राजील में होगा। जी ट्वेंटी की जो अध्यक्षता करता है वो पूरे एक साल के लिए करता है, वो एक साल के लिए प्रॉपर पूरा अध्यक्षता करता है और जी ट्वेंटी का जो एजेंडा होता है उसके द्वारा ही संचालन किया जाता है। जी ट्वेंटी में हम लोग देखेंगे दो समानांतर ट्रैक चलते हैं। जी ट्वेंटी में दो समानांतर ट्रैक चलते हैं, एक होता है वित्त ट्रैक और दूसरा होता है शेरपा ट्रैक।
इसमें जो है वित्त मंत्री और सेंट्रल बैंक जो, सेंट्रल बैंक के जो गवर्नर होते हैं, वित्त मंत्री और सेंट्रल बैंक के जो गवर्नर होते हैं, वो वित्त ट्रैक का नेतृत्व करते हैं। तो वित्त ट्रैक का नेतृत्व कौन करता है? वित्त मंत्री और सेंट्रल बैंक के जो गवर्नर होते हैं, वो वित्त ट्रैक का नेतृत्व करते हैं। जबकि शेरपा ट्रैक का जो नेतृत्व करता है, शेरपा, उसे शेरपा कहते, उसे, उसको क्या कहते हैं? शेरपा कहते हैं। शेरपा जो पक्ष होता है, जो शेरपा पक्ष होता है, वो जी ट्वेंटी प्रक्रिया का समन्वय सदस्य, जो समन्वय सदस्य देश है, उसके शेरपा द्वारा किया जाता है। शेरपा कौन होता है? उस देश के नेताओं के निजी प्रतिनिधि होते हैं। शेरपा कौन होता है? उस देश के निजी प्रतिनिधि होते हैं। वित्त ट्रैक का नेतृत्व तो हमने आपको बता ही दिया कि वित्त मंत्री और सेंट्रल बैंक के गवर्नर जो होते हैं वो करते हैं। इसमें भी लगभग हर देश के प्रतिनिधि, हर देश के जो सदस्य हैं वो प्रतिनिधि होते हैं। वित्त ट्रैक का हमने नेतृत्व बता लिया कि वित्त मंत्री और सेंट्रल बैंक के गवर्नर करते हैं। ये हर देश के इसमें सदस्य देश या उनके जो प्रतिनिधि होते हैं वो होते हैं। इसके अलावा हम लोग देखेंगे ये एक ऐसा संपर्क समूह है जो जी ट्वेंटी देशों के नागरिकों, नागरिक समाज, सांसद, विचार मंच, महिला, युवा, श्रमिकों, व्यवसाय और शोधकर्ताओं को सबको क्या करता है, एक साथ लाने की कोशिश करता है, एक प्लेटफॉर्म देता है सबको। ये हम देखेंगे इस समूह का कोई स्थायी सचिव, इस समूह का कोई स्थायी सचिवालय नहीं है। जी ट्वेंटी समूह का कोई स्थायी सचिवालय नहीं है और इसकी अध्यक्षता जो है वो ट्रोइका द्वारा समर्पित है, ट्रोइका द्वारा समर्पित है। मतलब कि पिछला, वर्तमान और आने वाला अध्यक्षता ये ट्रोइका द्वारा समर्पित है। भारत की अध्यक्षता जो है, भारत के अध्यक्षता के दौरान ट्रोइका में क्रमशः कौन कौन से देश हैं? ट्रोइका मतलब इसमें तीन देश होते हैं, पिछला कौन है, वर्तमान कौन है, आने वाला कौन है। तो भारत इस बार अध्यक्षता कर रहा है, तो इसमें ट्रोइका में कौन कौन देश शामिल हैं? इंडोनेशिया, जहां पिछली बार हुआ था 2022 में, भारत 2023 में, ब्राजील यानी कि जब ब्राजील 2024 में ब्राजील में होगा तो ये ट्रोइका में, मतलब ट्रोइका मतलब तीन देश, पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर, ठीक है। आज के न्यूज इवेंट में हम लोग जी ट्वेंटी के बारे में जाना कि जी ट्वेंटी समूह में क्या है। पूर्णतः हम लोग जी ट्वेंटी के बारे में जाना कि जी ट्वेंटी कब स्थापना हुई थी, कहाँ हुआ है, कब हुआ है, इसका इसमें क्या क्या एजेंडा अपनाया गया, क्या क्या हुआ, ये हमने घटनाक्रम देखा। साथ ही साथ ये देखा कि आगे कहाँ होगा और पीछे क्या होता, साथ ही साथ इसकी कार्यशैली के बारे में भी हम लोग डिटेल वीडियो कवर किए। अब हम अगले न्यूज़ इवेंट में आपको एक विभिन्न न्यूज़ या विभिन्न जो करंट है उसके बारे में संपूर्ण वीडियो लाएंगे। आज के लिए हम यही वीडियो अपना समाप्त करते हैं। आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद। Notebook चैनल की तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद। हमारा जो है टेस्ट सीरीज आप लोग ज्वाइन करिए प्रॉपर और इसको एग्जाम दीजिए। हाँ, मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा कि हम लोग पेट का टेस्ट सीरीज करा रहे हैं, वो तीन दिन के लिए नाइन्टी नाइन रुपये में लॉन्च हुआ था। पेट का एग्जाम होने वाला है। हमारे चैनल पे जाके ऑनलाइन जो है हमारा टेस्ट सीरीज चल रहा है, वो ज्वाइन कर लीजिए और टेस्ट दीजिए, जिससे आपको पेट का एग्जाम देने में आसानी हो जाए। आज के लिए बस इतना ही। आपका दिन शुभ हो।